हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग? iOS 17.4.1 का स्टेबल वर्जन एप्पल ने update release किया है और इसका जो साइज है मेरे iPhone 15 pro max के अंदर 6.46 GB, लेकिन मेरे iPhone 15 के अंदर इसका जो साइज है 392 MB और iPhone 13 के अंदर इसका जो साइज है 377 MB। तो काफ़ी छोटा साइज है इसके अंदर, लेकिन मेरे iPhone 15 pro max के अंदर काफ़ी बड़ा साइज देखने मिला है। तो इस update के अंदर नया क्या है क्या है changes, आइए एक एक करके चेकआउट कर लेते हैं। डाउनलोड से पहले जो इसका बिल्ड नंबर था two one E two one nine और स्टोरेज इसका जो है दो सौ सोलह जी बी के आसपास, मॉडेम फर्मवेयर 1.55.04 और डाउनलोड के बाद क्या इसके मॉडेम फर्मवेयर क्या है बिल नंबर, वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो डाउनलोड के बाद इसका जो बिल्ड नंबर है two one E two three six, तो लास्ट में आपको ये नंबर चेंज देखने मिल जाएगा। और स्टोरेज की बात करें तो भाई इस जगह पे सीधा मेरा स्टोरेज कम हो गया, मतलब सात आठ जी बी स्टोरेज मेरा कम हो गया इसको update करते ही। और मॉडेम फर्मवेयर की बात करें तो इस जगह पे मॉडेम फर्मवेयर बिल्कुल सेम है, मॉडेम फर्मवेयर के अंदर कुछ भी changes नहीं। तो क्या इसको update करना चाहिए या नहीं, और कौन-कौन सा डिवाइस के अंदर ये update release किया है? iOS 17.4.1 iPhone के लिए, आईपैड के लिए भी 17.4.1 और इस जगह पे जो विजन OS है इसके लिए 1.1.1 है। और इस जगह पे अगर iOS 16 के ऊपर है तो 16.7.7 और iPad 16.7.7। और इस जगह पे अगर मैक है, टीवी है, वॉच है तो इस जगह पे इसके लिए एप्पल ने update release नहीं किया। तो क्यों नहीं रिलीज़ किया और क्या इसका रीज़न, और iOS 17.4.1 के अंदर क्या आपको नया देखने मिलता है, एक एक करके चेकआउट कर लेते हैं। तो इस जगह पे इस update के अंदर जो बग था एप्पल ने फिक्स किया है। और सिक्योरिटी update, सिक्योरिटी update के बारे में एप्पल कभी नहीं बताता। इस update के अंदर जो बग था एप्पल ने फिक्स किया है। पहला जो इसके अंदर बग था, बहुत सारे यूजर्स को बैटरी का issue देखने मिल रहा था, इस जगह पे हो सकता है फिक्स किया। और इस जगह पे जो है कॉलिंग का एक issue था, हो सकता है इस जगह पे फिक्स देखने मिले, क्योंकि मेरे फ़ोन के अंदर पहला जो issue था उसको मैंने सॉल्व किया है रीसेट नेटवर्क सेटिंग करने के बाद, तो मुझे देखने नहीं मिला है। एक एक बार नेटवर्क की वजह से होता है, लेकिन इस जगह पे मॉडेम फर्मवेयर आपको सेम देखने मिला, तो इस जगह पे हो सकता है आपको नेटवर्क का issue आपको देखने मिले, क्योंकि इस जगह पे मॉडेम फर्मवेयर आपको बिल्कुल सेम देखने मिला है, इस जगह पे कोई changes नहीं। इसके बाद बहुत सारे यूजर्स को किसी किसी को नोटिफिकेशन के अंदर कुछ issue देखने मिल रहा था, तो इसके बाद मैंने डाउनलोड और इंस्टॉल किया, तो इस जगह पे आप देख सकते हैं कुछ मुझे इस तरह का issue देखने नहीं मिला। iOS 17.4 के अंदर मुझे और एक issue देखने मिल रहा था, जब मैं सेटिंग्स के अंदर जा रहा था तो इस जगह पे सेटिंग का ऑप्शन एक लिखा आ रहा था, तो ये एक छोटा बग था। और इस जगह पे इंस्टाग्राम जब यूज़ कर रहा था, इंस्टाग्राम के कॉर्नर पे भी ऐसा issue था, और इस जगह पे फेसबुक यूज़ कर रहा था और यूट्यूब, इस जगह पे सेम issue मुझे देखने मिला, तो सॉल्व नहीं हुआ, लेकिन update के बाद मुझे इस तरह का कुछ issue देखने नहीं मिला।
तो भाई इस जगह पे सीधा कहा जाए तो इस जगह पे सिक्योरिटी अपडेट और bug fixes एप्पल ने किया है। इसके अलावा इस अपडेट के अंदर ना तो कुछ नए फीचर ना कोई changes है। तो क्या इसको अपडेट करना चाहिए या नहीं? तो अपडेट करने से पहले इसका जो बेंचमार्क है वो पहले चेक कर लेते हैं। और इस जगह पे जो और इस जगह पे 13 के अंदर भी जो ये साइज देखने मिला है ये छोटा साइज ही है, लेकिन मैंने इसको अपडेट नहीं किया 13 के अंदर, तो इसको बाकी रखते हैं। तो बाकी जो डिवाइस इसके अंदर अपडेट किया, बाकी इसके अंदर क्या issue देखने मिलता है 17.4.1 के अंदर, तो इसके लिए यूज़ करना पड़ेगा। तो इस जगह पे मैंने इसको अपडेट नहीं किया, इसको मैं ऐसे ही रख देता हूँ। और अगर आपके पास आईपैड है तो आईपैड के अंदर भी अपडेट आया तो इस जगह पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। आईपैड के अंदर जाएंगे तो आईपैड के अंदर इसका जो साइज है ये भी काफ़ी छोटा ही साइज है, कोई बहुत बड़ा साइज नहीं है। तो इस जगह पे इसका जो साइज है 251 MB। तो इस जगह पे भी आपको ये अपडेट देखने मिल जाएगा। और जो फीचर जो bug fixes आपको आईफोन के अंदर देखने मिलता है आईपैड के अंदर भी वो सेम देखने मिला, ऐसा नहीं इसके अंदर कुछ अलग अलग हो सकता है, लेकिन आईपैड के अंदर मुझे कुछ इतना issue नहीं है। और इस जगह पे आईपैड के लिए भी क्लियर ही लिखा है जो इंपॉर्टेंट bug fixes और सिक्योरिटी अपडेट्स रिकमेंड्स कर रहे हैं एप्पल, जो हर एक यूजर्स को अपडेट करना चाहिए। और इस जगह पे इसका डिटेल्स इन्फॉर्मेशन और रिलीज नोट के ऊपर ध्यान दें तो इस जगह पे इसका क्लियर ही डिटेल्स इस जगह पे मेंशन किया है, जो कौन कौन सा डिवाइस के अंदर और क्या फर्मवेयर और इस जगह पे सारे चीज़ मेंशन किया। तो इस जगह पे आप लोग आके चेकआउट कर सकते हैं और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो इस जगह पे जो सीपीयू जीपीयू ये टेस्ट कर लिया, रन कर लिया, तो इस जगह पे इसका कि स्कोर क्या निकल गया है पहले चेक कर लेते हैं। तो पुराना जो सिंगल कोर मल्टी कोर था इस जगह पे आप देख सकते हैं, और आज का जो निकल के आया है इस जगह पे आप देख सकते हैं सिंगल कोर है 2951, मल्टी कोर है 7294। तो इस जगह पे single core multi core same ही है, कोई बहुत बड़ा changes नहीं है, ना तो इस जगह पे बहुत कम हो गया। और इसके बाद अगर इसका जीपीयू की बात करें, पुराना जो जीपीयू था इस जगह पे देख सकते हैं 27,431 और आज का जो निकल गया है तो इस जगह पे 27,522। तो इस जगह पे स्लाइटली इंप्रूव है। और इस जगह पे अगर 15 की बात करें तो 15 के अंदर इसका जो सिंगल कोर मल्टी कोर देख सकते हैं, इसका जो पुराना सिंगल कोर था इस जगह पे आप देख सकते हैं और आज का जो निकल गया है इस जगह पे आप देख सकते हैं। तो इस जगह पे लगभग सेम ही है, इस जगह पे कोई बहुत बड़ा changes नहीं इसके अंदर भी। और इसके बाद इसका जीपीयू की बात करें तो पुराना जो जीपीयू था इस जगह पे देख सकते हैं 22,565 और आज का जो निकल गया है 22,951। तो इस जगह पे 400 के ऊपर इम्प्रूव देखने मिला है। तो इस जगह पे बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस नहीं है। और इसके बाद जो मेरा स्टोरेज कम हो गया वो एक बार चेक कर लेते हैं। तो जैसे जाते हैं आईफोन स्टोरेज के अंदर, तो इस जगह पे ओपन किया तो क्विकली ओपन हो गया। और इस जगह पे देख सकते हैं सिस्टम डेटा और iOS का जो साइज वो लगभग सेम ही देखने मिल रहा है। हो सकता है इस जगह पे फ्लैक्चुएट होते रहता है कम या ज़्यादा, तो बाद में सॉल्व देखने मिले।
और इसका जो फॉलो वीडियो है इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ जो इसके अंदर मुझे स्टोरेज बग क्लियर देखने मिला है या नहीं। और बैटरी तो अभी नहीं बात कर सकते, अभी इसको डाउनलोड और इंस्टॉल किया है। तो इस जगह पे अगर आप लोग iOS 17.4 के अंदर थे और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको देखने मिल रहा था, जैसे नोटिफिकेशन सेंटर के अंदर, बैटरी के अंदर, कॉलिंग के अंदर या दूसरा कुछ भी बग आपको देखने मिल रहा था, तो इस जगह पे आप लोग अपडेट कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं, बहुत ही सही चल रहा है, तो आप लोग स्किप भी कर सकते हैं, इसके अंदर कोई issue नहीं है। तो यही था iOS 17.4.1 का स्टेबल वर्जन के अंदर जो भी खामियां, जो इसके अंदर नए जो डिटेल्स था कंप्लीट मैं आप लोगों के साथ शेयर किया। आई होप इस वीडियो को देख के आपके लिए यूजफुल लगा होगा। अगर इस वीडियो को देख के आपके लिए यूजफुल लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.